Hello students, IB technical classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग इलेक्ट्रिक सर्किट का syllabus एनालिसिस करने जा रहे हैं, यानी इलेक्ट्रिकल सर्किट पेपर जो कि आप लोगों को थर्ड सेमेस्टर Electrical Engg के बच्चों को पढ़ना है। उस इलेक्ट्रिकल सर्किट पेपर के अंदर क्या-क्या हम लोगों को पढ़ना है, कौन-कौन सा टॉपिक है, यूनिट है, आज की इस वीडियो में हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इसके syllabus जानने से पहले इस पेपर की इंपॉर्टेंस को समझते हैं, क्योंकि ये थर्ड सेमेस्टर के अंदर जो पेपर दिया गया है इलेक्ट्रिकल सर्किट, ये केवल एक सेमेस्टर के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है या केवल आपके एग्जामिनेशन सेमेस्टर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बन रहे हैं तो ये पूरे जीवन में काम आने वाला सब्जेक्ट है, क्योंकि अगर कहीं भी आप जाइएगा तो आपको सबसे पहला क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो इसी इलेक्ट्रिकल सर्किट से पूछा जाता है। और इसके अलावा इसका क्या इंपॉर्टेंस है कि कोई भी सब्जेक्ट, चाहे आगे चलकर आप ट्रांसफार्मर पढ़ेंगे, मोटर पढ़ेंगे, आप पावर सिस्टम पढ़ेंगे, उसके अंदर ट्रांसमिशन है, Switchgear है, जितना भी सब्जेक्ट आप आगे चलकर पढ़ेंगे वो सारा सब्जेक्ट के अंदर आपको नेटवर्क का उपयोग समझ में आएगा, यानी इलेक्ट्रिकल सर्किट का यूटिलाइजेशन होगा। बगैर इस सर्किट के जाने हुए ना तो आप ट्रांसमिशन का न्यूमेरिकल बना पाएंगे, ना ही आप मशीन का न्यूमेरिकल बना पाएंगे। तो ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, बहुत कंसंट्रेशन से पढ़ना है और इसके अंदर टीचर से ज़्यादा आपको खुद भी एफर्ट लगाना है, क्योंकि ये न्यूमेरिकल बेस्ड पेपर है, थ्योरी इसके अंदर बहुत कम, न्यूमेरिकल एंड डेरिवेशन है। तो आप जितना ज़्यादा न्यूमेरिकल बनाइएगा, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा, जितना ज़्यादा अभ्यास कीजिएगा, उतना ज़्यादा ये पेपर के अंदर आपको पकड़ होगा और कंपटीशन के अंदर इससे क्वेश्चन आना मस्ट है। जितना ज़्यादा आपका प्रैक्टिस होगा उतना अच्छा रहेगा। और ये पेपर हमारी कोशिश रहेगी कि बहुत अच्छे से डील करें, क्योंकि बेसिक पेपर है, इससे हमको भी फ़ायदा है, आपको भी फ़ायदा है। तो हम लोग दोनों मिलकर बहुत मेहनत से इस पेपर को डील करेंगे ताकि ईच एंड एवरी टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर वे में समझ में आ जाए और हमेशा के लिए याद रहे। इस तरह से हम लोग इस सब्जेक्ट की पढ़ाई करेंगे, इन सब्जेक्ट को आगे में बहुत अच्छे से हम लोग डील करेंगे। तो हम लोग आज की इस वीडियो में, आज के इस लेक्चर में बहुत बेसिक इंट्रोडक्शन आपको बताएंगे, बहुत डिटेल में नहीं बताएंगे, क्योंकि डिटेल अगर बताएंगे तो आपको समझने में दिक्कत होगी, क्योंकि आप लोगों का जो syllabus सेट किया गया है वो थोड़ा सा क्या है, हायर पर सेट किया गया, हायर लेवल पर, और ये माना गया है कि आप लोग बेसिक पहले से पढ़ चुके हैं। जैसे आपका चार्ज क्या है, करंट क्या है, वोल्टेज क्या है, पावर क्या है, है ना, रेसिस्टेंस क्या है, इंडक्टेंस क्या है, ये सब कुछ माना हुआ है कि आप पढ़े हुए हैं। अगर नहीं पढ़े हुए हैं तो इन सारे चीज़ को पढ़िएगा और उसमें हम भी आपको मदद करेंगे, कोशिश करेंगे कुछ बेसिक लेक्चर प्रोवाइड करें।
चूंकि इस बार सेकंड सेमेस्टर के अंदर आपको यह फर्स्ट सेमेस्टर में एफ ओ ट्रिपल ई पढ़ना था फंडामेंटल, यानी उसके अंदर माना गया कि बेसिक आप पढ़ चुके हैं, इस वजह से इसमें थोड़ा सा आपका आगे से नेटवर्क सर्किट को स्टार्ट किया गया syllabus के अंदर। लेकिन फिर भी हम लोग थोड़ा इंट्रोडक्शन जानकर, बेसिक जानकर हम लोग syllabus के ऊपर फोकस करेंगे। तो आइए syllabus में क्या है उसको हम लोग समझते हैं। थोड़ा सा हम आपको बहुत डेप्थ में नहीं, ऊपर से बताएंगे, इसलिए क्योंकि थोड़ा डेप्थ में जाएंगे तो आपको समझने में दिक्कत हो गई। स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा हमारा, यानी आपको विश्वास दिलाते हैं, भरोसा दिलाते हैं कि आपको बहुत अच्छा ये समझ में आएगा। और स्टेप बाय स्टेप आप इस सब्जेक्ट के अंदर अगर आप हमको फॉलो करेंगे तो इस सब्जेक्ट के अंदर आपका बहुत अच्छा पकड़ बनेगा। तो पहला यूनिट जो है single phase AC series circuit दिया गया है। यूनिट वन के अंदर इलेक्ट्रिकल सर्किट के अंदर सिंगल फेज एसी सीरीज से, यानी यहाँ सीरीज सर्किट से शुरू किया गया। अब सीरीज के अंदर क्या-क्या पैरामीटर यूज होगा, कंपोनेंट क्या-क्या लगेगा, रेसिस्टर क्या है, इंडक्टर क्या है, कैपेसिटर क्या है, करंट क्या है, वोल्टेज क्या है, पावर क्या है, एनर्जी क्या है, चार्ज क्या है, ये सारा कुछ आपको पहले से मालूम है। ये मान के यहाँ पर यूनिट स्टार्ट किया गया है। तो इसका थोड़ा बेसिक आइडिया आप लोग ले लीजिएगा, हम भी मदद करेंगे, अगर दिक्कत होगा पूछ लीजिएगा। तो इस पर बहुत अच्छे से हम लोग बेसिक जानने के बाद इसको हम लोग आगे कवर करेंगे। तो दिया गया single phase AC series circuit, series का मतलब क्या होता है, जिसके अंदर करंट डिवाइड नहीं होता है, यानी हम लोगों का जो भी इंडक्टर है, कैपेसिटर है, वो सबसे होता हुआ करंट फ्लो करेगा और सारा कंपोनेंट सीरीज में लगा हुआ होगा। तो पहला टॉपिक देखिए क्या लिखा गया है, क्या इसमें हम लोगों को पढ़ना है, generation of AC voltage. Generation यानी एसी वोल्टेज को किस तरह, एसी मतलब अल्टरनेटिंग, अल्टरनेटिंग करंट आपका जो जनरेट हो रहा है, यानी एक बार पॉजिटिव मिल रहा है, एक बार नेगेटिव मिल रहा है, आपकी वैल्यू बढ़ रही है फिर घट रही है, तो ऐसा क्यों मिलता है हम लोग को, ठीक है। तो इस तरह का वेवफॉर्म क्यों मिलता है हम लोगों को, एसी क्यों जनरेट होता है, इसके पीछे का रीजन क्या है, वो सारी चीज हम लोग जानेंगे फर्स्ट टॉपिक के अंदर, जनरेशन ऑफ एसी वोल्टेज। दूसरा चीज फेजर रिप्रेजेंटेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है और यही चीज होता है फेजर रिप्रेजेंटेशन, यानी फेजर इसका डायग्राम बनाया जाता है और ये इतना इंपॉर्टेंट होता है कि एक बार जिसको ये समझ में आ गया वो इससे खेलना स्टार्ट कर देगा, यानी उसके लिए कुछ है नहीं। और जिसको समझने में दिक्कत हुआ, नहीं समझ में आया, जिसने शुरू में दिमाग नहीं लगाया या आपका अच्छी जगह पढ़ाई नहीं किया, तो उन बच्चों को आगे चलकर बहुत दिक्कत होगा, क्योंकि यही फेजर रिप्रेजेंटेशन आगे चलकर आपको मशीन में भी मिलेगा, आगे चलकर आपको ट्रांसमिशन पावर सिस्टम में भी मिलेगा, तो आगे आपको हर जगह पर फेजर रिप्रेजेंटेशन मिलेगा। तो ये फेजर रिप्रेजेंटेशन आपको बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। हम कोशिश करेंगे इसको बहुत अच्छे से आपको समझाने, ताकि आपको फेजर रिप्रेजेंटेशन बहुत अच्छे से समझ में आ जाए और आप बहुत आसानी से इसको बनाने लगे, हर चीज़ आपको क्लियर हो जाए। तीसरा चीज इसके अंदर पढ़ना R L and C circuit, यानी प्योर रेसिस्टिव सर्किट। बेसिक आप लोगों ने पढ़ा होगा, रेसिस्टर लगा हुआ है केवल आपका सर्किट में तब क्या होगा, इंडक्टर केवल लगा हुआ है तब सर्किट में क्या होगा, और इसके अलावा जब आपका कैपेसिटर लगा हुआ है केवल सर्किट में तब किस तरह का आपका करंट है, वोल्टेज है, फेजर डायग्राम बनेगा, करंट एंड वोल्टेज का क्या रिलेशन होगा, वो सारी चीज़ हम लोगों को पढ़नी होती है। तो pure resistor, inductor and capacitor circuit पढ़ना, ये बेसिक थोड़ा हो गया। अब यहाँ से सीरीज कॉम्बिनेशन आ गया, आर एल है, आर सी है and R L C. R L कहने का मतलब resistor and inductor. R L के अंदर हम लोग रेसिस्टर को और इंडक्टर को आपस में सीरीज में लगाएंगे और उसके बाद उसका परफॉर्मेंस को, करंट को, वोल्टेज को, इंपेडेंस को, रिएक्टेंस को, सब चीज़ को कैलकुलेट करेंगे। आरसी सर्किट है यानी रेसिस्टर एंड कैपेसिटर लगाएंगे। आरएलसी सर्किट है रेसिस्टर, इंडक्टर एंड कैपेसिटर तीनों को सीरीज में लगाएंगे, कॉम्बिनेशन ऑफ एसी सीरीज। ये सारा करने के बाद ईच सर्किट का यानी आरएल का भी, आरसी का भी, आरएलसी का भी हम लोग क्या करेंगे, उसका सर्किट डायग्राम, उसका फेजर डायग्राम, वेव फॉर्म, उसके अंदर active power, reactive power, impedance, उसका क्या होगा, इंपिडेंस ट्रायंगल किस तरह से बनेगा, क्वालिटी फैक्टर क्या होगा, बहुत सारा टर्म उसका निकालना होता है, कैलकुलेशन करना होता है, उस पर बेस्ड आपका न्यूमेरिकल करना होता है। तो ये सारी चीज़ हम लोग बहुत अच्छे से, बहुत डेप्थ के अंदर और बहुत इंटरेस्टिंग वे में हम लोग इस सब्जेक्ट को पढ़ेंगे, सारे टॉपिक को बहुत अच्छे से क्लियर करेंगे। दूसरा जो यूनिट है, यूनिट वन के बाद दूसरा यूनिट है, ये पहले से मिलता जुलता है लेकिन इसमें क्या चेंजिंग किया गया है, सिंगल फेज एसी, सॉरी यहाँ पर देखिए सीरीज ही लिख दिया है, पैरेलल, ठीक है, पैरेलल सर्किट। यहाँ पर दूसरा यूनिट क्या पढ़ना है, single phase AC parallel circuit पढ़ना, यानी जो भी यहाँ पर पढ़ा आरएल है तो आरएल यहाँ पर दूसरे यूनिट के अंदर अब उसी को कहाँ लगाना है, आर है उसके साथ इंडक्टर को पैरेलल लगाना है, ठीक है। पैरेलल लगाने के बाद अब इसका सारा कैलकुलेशन करना है, तो आर एल हो जाएगा, आर सी हो जाएगा, आर एल सी तीनों को पैरेलल में लगाना है, दोनों को पैरेलल। यहाँ पैरेलल कॉम्बिनेशन करने के बाद फिर से हम लोगों को रेजोनेंस, इसके अंदर एक टर्म आएगा रेजोनेंस, रेजोनेंस निकालना होगा। इसके अलावा quality factor, active power, reactive power, apparent power, इसका इंपिडेंस ट्रायंगल, रिएक्टेंस, ये सारा कुछ हमको कैलकुलेट करना है यूनिट टू में भी, जैसे यूनिट वन के अंदर किया है। यूनिट वन के अंदर सीरीज के लिए क्या है, यूनिट टू के अंदर पैरेलल के लिए करेंगे। दोनों बहुत अच्छा है, दोनों का फेजर डायग्राम सर्किट बहुत अच्छे से हम लोग समझेंगे। ये दोनों क्या था, सिंगल फेज था। देखिए दोनों में क्या लिखा हुआ, सिंगल फेज।
अब यूनिट थ्री के अंदर कहाँ क्या शुरू हो गया है, थ्री फेज। तो आगे जितना भी पढ़ेंगे या पूरा पावर सिस्टम आपका काम कर रहा है या बड़ा बड़ा अल्टरनेटर लगा हुआ है, वो सारा किस पर काम करता है, थ्री फेज पावर पर काम करता है। आपके घर में भी अगर होगा या बाहर में इंडस्ट्री फैक्ट्री में देखा होगा आपने, जो बड़ा लोड होता है, हेवी मोटर होगा, वो सारा किससे चलता है, थ्री फेज सप्लाई से चलता है। आर वाई बी तो नाम सुना ही होगा, थ्री फेज सप्लाई। तो दो कंडक्टर की जगह तीन तीन कंडक्टर आता है। सिंगल फेज में दो कंडक्टर होता है, एक फेज होता है, एक न्यूट्रल। थ्री फेज में तीन कंडक्टर होता है, एक आर होता है, एक वाई होता है, बी होता है। तीनों में क्या अंतर है, तीनों का नेमिंग किस आधार पर किया गया है, उसका फेजर डायग्राम क्या बनेगा, रिप्रेजेंटेशन कैसा होगा, एंगल का क्या अंतर होगा, लाइन वोल्टेज क्या है, फेज वोल्टेज क्या है, बहुत सारा जानकारी आपको मिलेगा। बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और बहुत यूजफुल सब्जेक्ट है, आगे हर जगह पर आपको काम आएगा। और पूरी मेहनत के साथ हम इस सब्जेक्ट को डील करेंगे, इसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। थ्री फेज सर्किट के अंदर हम लोगों को थ्री फेज पढ़ना है, तो पहला चीज़ क्या पढ़ना है, थ्री फेज रिप्रेजेंटेशन, यानी थ्री फेज को किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, दिखाते हैं, दर्शाते हैं, सर्किट उसका किस तरह से बनेगा, वेवफॉर्म किस तरह से बनेगा, फेजर डायग्राम वो किस तरह बनेगा, वो सारी चीज़। दूसरा इसमें पढ़ना है टाइप्स ऑफ थ्री फेज, यानी थ्री फेज सिस्टम को कितने भाग में बांटा गया, तो मेनली दो ही भाग में आपका बांटा गया है, एक को स्टार कहा जाता है, दूसरे को डेल्टा कनेक्शन। यानी थ्री फेज सप्लाई जो होता है उसको दो तरह से हम लोग कनेक्शन कर सकते हैं, दो तरह का संरचना होता है, एक को स्टार कहा जाता है, दूसरे को डेल्टा कहा जाता है। अब ये स्टार क्या है, डेल्टा क्या है, दोनों के संरचना में क्या अंतर है, दोनों को किस तरह से दर्शाएंगे, दोनों के अंदर करंट क्या होगा, वोल्टेज क्या होगा, वो सारी बात आगे हम लोग चर्चा करेंगे। अभी पूरा सेमेस्टर बाकी है, हम लोग मिलकर बहुत अच्छे से कवर करेंगे, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, केवल आपको वो करना है जिसका आपको इंस्ट्रक्शन दिया गया, अगर उतना भी फॉलो कीजिएगा तो आपके लिए एनफ होगा। इसके अलावा बैलेंस लोड, अब थ्री फेज सिस्टम है तो थ्री फेज सिस्टम के अंदर क्या होगा, आपका एक फेज आर हो जाएगा, दूसरा वाई हो जाएगा और तीसरा बी हो जाएगा। तो तीन फेज है तो तीन फेज क्या होना चाहिए, तीनों बैलेंस, यानी जितना करंट इससे आ रहा है आर और वाई से उतना ही बी से भी होना चाहिए। अगर मान के चलिए एक फेज से ज़्यादा आप कनेक्शन कर दिया है, लोड ज़्यादा लगा दिया है, इसकी वैल्यू करंट की ज़्यादा होगी और इससे कम आ रहा है तो ये अनबैलेंस कहलाता है और उस सिचुएशन के अंदर सर्किट में प्रॉब्लम होता है। तो हम लोग बैलेंस लोड और अनबैलेंस लोड दोनों की बात करेंगे। यहाँ पर जो एक कॉमन टर्मिनल होता है उसको न्यूट्रल बोला जाता है, तो न्यूट्रल क्या है और न्यूट्रल शिफ्ट किस तरह से कर जाता है उसकी बात करेंगे। इसके अलावा थ्री फेज सिस्टम के अंदर active power, reactive power and apparent power की बात करेंगे। तो ये थ्री फेज सर्किट बहुत अच्छे से डील करेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है क्योंकि थ्री फेज समझना आपको बहुत ज़रूरी है।
क्योंकि आगे जितना भी आपको प्रॉब्लम न्यूमेरिकल सॉल्व करना होता है पावर सिस्टम के अंदर, थ्री फेज मशीन के अंदर, तो वो सारा अल्टरनेटर, तो उसके अंदर थ्री फेज का आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। इसके अलावा अब देखिए नेटवर्क है, यहाँ पर थोड़ा सा बेसिक दिया है आपको, जो पहले आपको पढ़ना होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर भी दिया है तो आपको इसके बारे में अच्छे से जानकारी मिल जाएगी। क्या है नेटवर्क रिडक्शन, यानी कोई भी सर्किट को आप सॉल्व करते हैं, बड़ा-बड़ा आपका सर्किट है, उसको सॉल्व करने के लिए कुछ टेक्निक अपनाया जाता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेटवर्क रिडक्शन टेक्निक बोलते हैं। यानी सर्किट को किस तरह से आसानी से सॉल्व करें, क्या टेक्निक अपनाएं। प्रिंसिपल ऑफ सर्किट एनालिसिस, यानी सर्किट को किस तरह से एनालाइज करना है, जज करना है, देखना है, वो इसके अंदर बेसिक चीज़ हम लोग को पढ़नी है। तो इसमें दिया गया सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन, सोर्स मतलब करंट सोर्स, वोल्टेज सोर्स होता है, करंट को वोल्टेज सोर्स में, वोल्टेज को करंट सोर्स में किस तरह से बदला जाए और बदल कर किस तरह से आसानी से सर्किट को सॉल्व किया जाए, उसके अंदर करंट वोल्टेज को आसानी से कैलकुलेट किया जाए, वो इसके अंदर पढ़ना है। इसके अलावा star to delta and delta to star, है ना, ये इसके बाद भी टॉपिक हमने लिखा, स्टार को डेल्टा में किस तरह बदलेंगे, और जैसे यहाँ पर हमने बनाया स्टार का ये कनेक्शन, तो स्टार को डेल्टा में किस तरह से बदला जाता है और डेल्टा को स्टार में किस तरह से बदला जाता है, उसका हम लोगों को एनालिसिस करना है, पढ़ना है, मेथड प्रोसीजर उसका देखना है। Mesh analysis and node analysis, ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट है और बेसिक टॉपिक है, ये पहले होना चाहिए था लेकिन यहाँ पर भी दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छे से हम लोग कवर करेंगे। Mesh analysis and node analysis और इसके ऊपर न्यूमेरिकल भी हम लोग सॉल्व करेंगे। पांचवा यूनिट दिया हुआ है नेटवर्क थ्योरम। नेटवर्क थ्योरम का मतलब क्या है, डिफरेंट साइंटिस्ट के द्वारा, वैज्ञानिक के द्वारा एक मेथड बताया गया, एक प्रोसीजर बताया गया, जिस प्रोसीजर को फॉलो करके हम लोग बड़े-बड़े सर्किट को बहुत आसानी से सॉल्व कर पाते हैं। तो अलग-अलग साइंटिस्ट हैं, उनके द्वारा कुछ मेथड बताया गया, तरीका बताया गया, उसी को नेटवर्क थ्योरम कहते हैं। अलग-अलग वैज्ञानिक के नाम पर है, जैसे सुपर पोजिशन थ्योरम है, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम है, इसके अलावा न्यूटन्स थ्योरम ये और आपका डिफरेंट थ्योरम आप लोगों को पढ़ना होगा। तो ये आपका पांचवा यूनिट है जिसमें बहुत तरह के आपका नॉटर्स थ्योरम, इस तरह के बहुत सारे थ्योरम की चर्चा की जाएगी और उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल भी किया जाएगा। तो ये टोटल पांच यूनिट है जिसको बहुत अच्छे से कवर किया जाएगा। पेपर आपका बहुत इंटरेस्टिंग है, न्यूमेरिकल पेपर है, डेरिवेशन है, तो इसको बहुत अच्छे से कवर कीजिएगा। आगे के सेमेस्टर में, आगे के पेपर में ये बहुत हेल्प करने वाले हैं और कंपटीशन में खासकर। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए लेक्चर के अंदर। यदि किसी प्रकार का कोई डाउट है या इंफॉर्मेशन बैच से रिलेटेड लेना है तो हमारे नंबर पर seven four double eight three four nine four seven two पर कॉन्टैक्ट करके व्हाट्सएप मैसेज करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.